हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में नया यूजर अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं वो देखेंगे।
और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको अकाउंट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट साइड में फैमिली एंड अदर यूजर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अदर यूजर दिख जाएगा, इसके नीचे ऐड अदर यूजर, इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा ऐड अकाउंट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको बोलेगा माइक्रोसॉफ्ट से आपको लॉगिन करने के लिए, तो हम क्या करेंगे, माइक्रोसॉफ्ट के बिना ही यहाँ पे user as a guest create करेंगे। हम यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट साइन इन नहीं करेंगे क्योंकि हम केवल गेस्ट अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं। इसलिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है I don't have this person sign in information, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे लास्ट ऑप्शन दिख जाएगा add a user without a Microsoft, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे गेस्ट का नाम डाल सकते हैं, जो भी आप नाम रखना चाहते हैं आप अपने हिसाब से यहाँ पे गेस्ट का नाम रख दीजिएगा। इसके बाद यदि आप पासवर्ड डालना चाहते तो डाल सकते हैं या नहीं रखना चाहते तो आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। आप देख रहे हैं मेरे केस में यहाँ पे ये नेम अवेलेबल नहीं है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे डिफरेंट नेम टैप करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आप देख रहे हैं अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे अदर यूजर के नीचे यहाँ पे आपको सारा यूजर दिख जाएगा जितना आपके केस में क्रिएट हुआ होगा। तो आपको क्या करना है, आप जिस भी अकाउंट को स्टैंडर्ड से एडमिनिस्ट्रेटर या एडमिनिस्ट्रेटर से स्टैंडर्ड चेंज करना होगा तो यहाँ से आपको चेंज कर लेना है। इसके लिए आपको क्या करना है, जिस भी यूजर को आपको चेंज करना है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाएगा अकाउंट ऑप्शन। इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा चेंज अकाउंट टाइप, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा अकाउंट टाइप, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपको स्टैंडर्ड से एडमिनिस्ट्रेटर करना होगा तो यहाँ पे आपको एडमिनिस्ट्रेटर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते हैं ये एडमिनिस्ट्रेटर में कन्वर्ट हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर में चेंज हो चुका है। इसी तरह यदि आपको एडमिनिस्ट्रेटर से लोकल चेंज करना होगा तो यहाँ पे आपको क्लिक करके एडमिनिस्ट्रेटर से आपको स्टैंडर्ड अकाउंट में चेंज कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। तो इस तरह से यहाँ से भी आप एडमिनिस्ट्रेटर से स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड से एडमिनिस्ट्रेटर में आप चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से आपको क्लोज कर देना है। आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइप कर देना है कंप्यूटर मैनेजमेंट। इस तरह से टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा लोकल यूजर एंड ग्रुप, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको राइट साइड में कुछ ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पे आप देखेगा, यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा यूजर, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपके विंडो 11 में जितना भी यहाँ पे यूजर create होगा यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे new user दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइप कर देना है जो भी आप यूजर नेम रखना चाहते हैं वो यहाँ पे आप रख लीजिएगा। यहाँ पे अपने हिसाब से जो भी यूजर नेम रखना चाहते हो वो यूजर नेम यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। इसके बाद यदि आप फुल नेम रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप फुल नेम रख सकते हैं। आप अपने हिसाब से जो भी फुल नेम रखना चाहते हैं वो यहाँ पे रख लीजिएगा। यदि आपको डिस्क्रिप्शन रखना है तो यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन भी रख सकते हैं। यदि आप पासवर्ड डालना चाहते हैं तो यहाँ से आप पासवर्ड भी डाल सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको अनटिक कर देना है। अनटिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है पासवर्ड नेवर एक्सपायर। इसके बाद यहाँ पे आपको create के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये create हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे यूजर नेम create हो चुका है। यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे यूजर create हो चुका है, नया यूजर ऐड हो चुका है। अब आपको क्या करना है, उस यूजर के ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सेकंड टैब मेंबर का दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो भी आप मेंबर ऐड करना चाहते हैं यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखाता हूँ। आपको क्या करना है, यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना है। ऐड पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एडवांस दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फाइंड नाउ दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको एडमिनिस्ट्रेटर सेलेक्ट कर लेना है। एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर आप डबल क्लिक करते हैं इस तरह से यहाँ पे ये ऐड हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आप देख रहे हैं एडमिनिस्ट्रेटर ऐड हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे new user account ऐड हो चुका है। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है, या नहीं तो यहाँ से आपको साइन आउट करके चेक कर लेना है। चलिए मैं यहाँ से साइन आउट कर देता हूँ। साइन आउट होने के बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे नया यूजर create हो चुका है, यहाँ पे नया यूजर ऐड हो चुका है। अब आप उस यूजर से यदि आप लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ से आप लॉगिन भी कर सकते हैं। वहाँ पे विक्रम कुमार डाले थे डिस्क्रिप्शन, इसलिए यहाँ पे विक्रम कुमार दिख रहे हैं। यदि आप डिस्क्रिप्शन नहीं डालेंगे तो यहाँ पे वो केवल यूजर नेम दिखेगा। अब यदि आप इससे लॉगिन करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको साइन इन कर देना है। साइन इन करते हैं उस user account से यहाँ पे ये लॉगिन हो जाएगा। फर्स्ट टाइम इस तरह से आएगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे वेट करना पड़ेगा, क्योंकि पहले बार में जब आप कोई भी यूजर create करेंगे तो इस तरह से आपके केस में भी आएगा। पहला बार ही सेटअप करना पड़ता है, तो यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना पड़ेगा।
इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आप इसको डिसेबल करना चाहते हैं तो डिसेबल कर सकते हैं, यहाँ से आप डिसेबल कर लीजिएगा। यदि आप इनेबल रखना चाहते हैं तो इसको आप इनेबल भी रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। एक्सेप्ट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं प्रॉपर फ्रेश विंडो आ गया। यहाँ पे इस यूजर के अंदर कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं है। जैसे हम नया विंडो इंस्टॉल करते हैं उस तरह से यहाँ पे आपको दिखने लग जाएगा। अब यदि आप यूजर नेम चेक करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप यूजर नेम भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे ये यूजर नेम आ चुका है। तो इस तरह से आप नया यूजर create कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.